नमस्कार। आप अगर जीवन में कुछ करना चाहते हो ना तो बहुत कुछ कर सकते हो। अगर आप कुछ करना चाहते हो तो, लेकिन अगर आप ही कुछ करना नहीं चाहते हो ना तो आप जीवन में कुछ भी नहीं कर सकते। ये दो बातें, ये दो चीजें ऐसी हैं, अगर आप कुछ करना चाहते हो ना, इन दो चीजों को फॉलो कर लिया, इन दो बातों को अगर आपने फॉलो कर लिया ना, तो दावा है मेरा आपसे, आप कुछ भी कर सकते हो। आप जो पाना चाहते हो ना लाइफ में, वो पा सकते हो। बस ये दो आदतें, दो चीजें अपने अंदर उतार लेना, वरना आप जीवन में कुछ भी करना चाहोगे ना, अगर ये दो बातें अगर आपने नहीं उतारी ना, तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। आप छोटा मोटा कार्य भी सफल तरीके से नहीं कर पाओगे अगर ये दो बातें, दो चीजें अगर आपने अपने व्यवहार में, आपने अपनी आदत में नहीं उतारी तो। अब आप कहोगे सर वो ऐसी कौन सी दो बातें हैं जो हमें उतारनी चाहिए? बिल्कुल ऐसी ये दो बातें हैं ना जो आपको अपनी लाइफ में, और मैं तो कहता हूं हर इंसान को अपनी लाइफ में उतारना चाहिए। तभी आप आगे बढ़ पाओगे, तभी आप कुछ कर पाओगे अपनी लाइफ में और कुछ नया कर पाओगे, कुछ विशेष और कुछ जुनून के साथ में कर पाओगे। नंबर वन, स्वीकार करने की हिम्मत रखो। आप कुछ भी कार्य हाथ में लेते हो करने का, उस कार्य के करने के लिए आप जी तोड़ मेहनत करते हो, पूरा जोश जुनून और लगन के साथ काम करते हो। By the way in case वो कार्य, वो वर्क अनसक्सेस हो गया तो आप क्या करोगे? उस वर्क को एक्सेप्ट करने की हिम्मत रखोगे या उस असफल हुए कार्य को किसी दूसरे को ऊपर डोल दोगे कि नहीं यार वो तो उसकी वजह से असफल हुआ, नहीं यार वो तो उस परिस्थिति की वजह से असफल हुआ, नहीं यार वो तो एक कोई विशेष कारण रह गया इसलिए वो कार्य असफल हो गया। जीवन में ऐसा कभी मत करना। आपने अगर कोई कार्य लिया है ना और वह अगर असफल हो गया है आपसे, तो उसे सबके सामने एक्सपेक्ट करें कि हां मुझसे कार्य असफल हुआ और मैं इस कार्य में सफल नहीं हुआ, कोई बात नहीं। आप यह मत सोचो कि लोग मुझे क्या कहेंगे, लोग मुझे तरह तरह के ताने मारेंगे, ऐसा मत सोचिए। स्वीकार करने की हिम्मत रखिए, एक्सेप्ट करने की हिम्मत रखिए। हां अरे यार आपने कुछ न कुछ कार्य करने की हिम्मत तो की, आपने कुछ नया करने की कोशिश तो की, बस उस कोशिश पे जाइए और हिम्मत से स्वीकार करिए कि हाँ, ये कार्य मुझसे नहीं हुआ, लेकिन मैंने कोशिश की। इसीलिए कोई वर्क ही नहीं, कोई दूसरा भी अगर कार्य आप कर रहे हो ना, तो उस कार्य को स्वीकार करने की हिम्मत करें कि हाँ, ये कार्य मुझसे असफल हुआ है और उसे आगे मैं सफल करने की कोशिश करूंगा। सेकंड, सुधार करने की नीयत। आप कोई भी कुछ कार्य कर रहे हो तो उस कार्य में सुधार करने की नीयत रखें। अगर आपसे अगर कोई छोटा बच्चा भी कहता है कि यार अंकल वो कार्य आप गलत कर रहे हो, उसको इस तरीके से करो, तो आप करिए। आप ये मत सोचिए अरे यार ये छोटा होकर मुझसे मुझ, मुझको सिखा रहा है। हो सकता है वो आपको सही बात बता रहा हो, हो सकता है वो बात आपको मालूम ना हो। अपने जीवन में एक बात आप गांठ बांध दें, हर कार्य को सुधार करने की कोशिश करिए, चाहे उस कार्य में आप परफेक्ट क्यों नहीं हो गए हो, लेकिन फिर भी अगर कोई अच्छी बात आपको बताए तो एक्सेप्ट करें और अपने कार्य में सुधार करें। हर वक्त अगर आप अपने कार्य में सुधार करते जाओगे डे बाय डे, निरंतर से निरंतर, तो एक दिन ऐसा आएगा कि आप उस वर्क में परफेक्टनिस्ट बन जाओगे, एक परफेक्ट व्यक्ति बन जाओगे। और परफेक्ट व्यक्ति कैसे बनता है? बार बार किसी कार्य में सुधार करने से बनता है। अगर आप जीवन में कुछ करना चाहते हो, आप जीवन में कुछ नया करना चाहते हो या आप कुछ विशेष करना चाहते हो, ये दो बातें अपने जीवन में उतार लेना, स्वीकार करने की हिम्मत और सुधार करने की नीयत। ये दो बातें आपने उतार लेना अपने जीवन में, तो आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है और आप अपने जीवन में हर कार्य को बेहतर तरीके से कर पाओगे।